Hi friends, आज मैं आपके साथ खट्टी मीठी तीखी और चटपटी सी रेसिपी लेके आई हूँ। उसके लिए हमें जिन सामग्री की आवश्यकता होगी मैं उन्हें अभी दिखाती हूँ। मैंने इसे सिर्फ एक सामग्री को यूज करके ही बनाया है। मैं अभी आपको उसकी सामग्री दिखा दे रही हूँ। आप देख सकते हैं इसमें मैंने 3 टमाटर, 2 प्याज, हरी मिर्ची, लहसुन, अदरक किसा हुआ है। ये गुड़ की जगह आप चीनी भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मुझे हेल्दी बनाना है इसलिए मैं इसे गुड़ में ही बनाऊंगी। ये मिर्ची और ये जीरा। अब मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ। इसके लिए मैंने प्याज को ये बारीक साइज में, मीडियम साइज में चॉप कर लिया है। अब हम गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे। जब ये इसमें हल्का सा तेल डालेंगे, जब ये गर्म हो जाएगा तो ये इसमें फ़ौरन डाल देंगे। इसके बाद इसमें ये लहसुन की कलियां और इसमें मिर्ची को हम ऐसे ही समूचा डालने वाले हैं। जब ये हो जाए तो इसमें प्याज डाल दें। प्याज को हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करें। आप देख सकते हैं प्याज हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इस टाइम हम इसमें ये अदरक, तो हल्का सा नमक और ये हल्दी ऐड करके इसे मिक्स कर देंगे। इसे मिक्स करके 1 मिनट तक चला लें। उसके बाद इसी टाइम इसमें हम ये टमाटर जो मैंने मीडियम साइज़ के काट लिए हैं इसमें डाल देंगे। डाल के इसको मिक्स कर लें। आप देख सकते हैं मैंने इसमें सब चीज़ मिक्स कर दिया है टमाटर को अच्छे से। अब इसमें धीरे धीरे जैसे जैसे टमाटर हल्का हल्का सॉफ्ट होंगे वैसे वैसे ये गुड़ भी ऐसे बीच में डाल दे ताकि ये भी धीरे धीरे इसी तरह इसमें सॉफ्ट होके मिक्स हो जाए। इसमें डाल के इसको कम आंच करके इसे ढक देते हैं। मैं इसे 2 मिनट बाद ढक्कन हटाती हूँ। आप देख सकते हैं गुड़ भी धीरे धीरे मेल्ट हो रहा है, इसमें हल्का हल्का सॉफ्ट हो रहा है। इसी तरह हम धीमी आंच पे इसे 2 मिनट के लिए फिर से ढक देते हैं। इसे मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं ये कितनी लाजवाब लग रही है। 2 मिनट बाद मैं फिर से इसका ढक्कन हटाती हूँ। आप देख सकते हैं इसमें अब गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो चुके हैं। टमाटर को भी अब हम थोड़ा गैस का फ्लेम हाई करके 2 मिनट तक फ्राई कर लेते हैं जल्दी जल्दी। आप इसे हल्का सा ऐसे दबा दबा के चला लें ताकि ये मिक्स हो जाए।
आप देख सकते हैं इसका कितना बढ़िया सा कलर आया है। इसी तरह आप इसे 2 मिनट तक फ्राई कर लें। आप देख सकते हैं हमारी खट्टी मीठी तीखी और चटपटी ये टमाटर की रेसिपी बनके तैयार हो गई है। अब आप गैस का फ्लेम ऑफ कर दें, क्योंकि हम इसे हल्का सा ऐसा ही रहने देंगे। अगर आप चाहें तो इसे अच्छे से इसे मिक्स करके आप पूरी तरह से सॉफ्ट कर सकते हैं, लेकिन बट ये ऐसी ही ज़्यादा अच्छी लगती है, इसलिए हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। और आप देखिए मैं इसकी प्लेटिंग करने वाली हूँ। इसकी प्लेटिंग के लिए हम सबसे पहले इसमें से ऐसे निकालें कटोरी में। आप देख सकते हैं इसे। ये रेसिपी कैसी बनी है, ये रेसिपी कैसी बनी है आप कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें और प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करें। Thank you.